बलग क्या अब धीरे धीरे खत्रों के खिलाडी जो है Big Boss जैसे बनता जा रहा है किसने लगाया है ये बड़ा इलजाम की खत्रों के खिलाडी जो है Big Boss के कदमों पे निकल चुका है जहां पे कई सारे चीज़े ऐसे हो रही है Controversies के लिए या फिर TRPs को बढ़ाने के लिए आपस में contestants की लडाई होने के लिए या फिर favoritism भी तो चली, बताते हैं क्या कुछ हो रहा कौन क्या कह रहा है आप देख रहे है FIFA FOOS मैं हूँ आपकी host रंदोस विदांगी करने को कई सारे fans का social media पे जो लोग है audiences है जो इन दोनों shows को देखती है कही न कहीं लोगों को अब लगने लगा है कि खत्रो के खिलाडी धीरे धीरे खत्रो के खिलाडी कम और big boss जादा लगने लगा है क्यूंकि हमने देखा अलड़ी प्रोमो एक आउट हुआ जहाँ पे कई सारे contestants जो है रुबीना के against vote कर रहे थे एक तो elimination के लिए या फिर elimination task के लिए so voting हो रही थी और हमने देखा उसके उपर रुबीना ने एक tweet भी किया था पहले जिसका अभी कही न कही sense बन रहा है कि आप जीतना कैसे चाते हो honesty के साथ या dishonesty के साथ ऐसा कुछ उनका tweet था so कही न कही अब वो आने वाले episode में हमें दिखाई देने वाला है plus इस तरीके से खबरे आ रही है कि तुशार के पास कोई star medal है जिसके चलते वो अपनी powers का इस्तमाल करते हुए swap कर सकते है तो elimination stunt में मोहित वर्सिस सृती का stunt था तो मोहित को उन्होंने बचा लिया उस star को देकर उस medal का इस्तमाल करते हुए और उसके बदले जो है जननत को वहाँ पे भेज़ दिया जननत सृती के बीच टास्क हो जाता है जिसमें जननत जीत जाती है और सृती strong contestant है तो कहीं न कहीं लोगों का आप कहना शुरू हो गया है सोशल मीडिया पे बाते करना शुरू हो गया है कि खत्रों के खिलाडी अब बिल्कुल planning plotting कर रहा है favorite contestants को बचाने की कोशिश कर रहा है या फिर ये contestants एक दूसरे को बचा रहे है इनके कोई alliances बन गए है बिल्कुल big boss के तरह ये सारी चीज़े हो रही है जो fans को अभी ऐसा लग रहा है कि खत्रों के खिलाडी इस आल अब बाउट stunts and performance लेकिन अब ऐसा कम दिख रहा है और कही न कही gang up कर रहे है या gangs बन रहे है ऐसा भी लोगों का कहना है तो आपको क्या है लग रहा है इसके उपर क्या आपको लग रहा है कि खत्रों के खिलाडी pure stunt based show है या धीरे धीरे big boss की तरह बनने लगा है what's your take on it let me know in the comment section I'll see you guys soon